आधी कानून तोड़ सकता है, लेकिन सरकार कैसे कानून तोड़ देगी? ये बड़ी अच्छी बात कहिए, नमबर वन, और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ख्यां जब देश के प्रदानमंत्री इतने कम जोर होगें कुझकी बनाई हुए अवास को उत्रप्रदेश के मुख्यं मंत्री टोड़ दे रहे हैं, आधी क्यु बड़ी बात किन्यू Breaking वो भारत सरकार के नरेदर मोदी जी के पेट्रोलियम मिनिस्ट्री के मुँपे तमाचा मारा जा रहा है कि आपने गलत पेट्रोल फंप नाया किस व्यक्ति का है किस जाती का है किस धरम का वो मतलब नहीं अगर बनाई तो पो पोट को बंद कर दिया जैंक दूसरा अगर एक बार फिर भी मान लेते हैं गि शेलिया आपने बुल्डोजर इस्थी सब को जमिनतों कर दिया तो क्या जो राजी के भगवान है नए सास्थ या जो देश के भगवान है नए मालिक, उन्होंने एक बार लिसकों नहीं सोचा ये जो 5 आदमी, 7 आदमी, 8 आदमी, 3 आदमी का परिवार है, जिसका 12 भाई 20 या 12 भाई 18 के घर को आपने तोड़ा, उसके घर की बहु बेटियां वो व्यक्ति रात को खाएगा क्या इस प्लास्टी की पन्नी में जाकर सोएगा क्या बुल्डोजर का ये आतंक है और अगर फिर भी आपको लगता है कि हम अपराधियों के खिलाफ बुल्डोजर चला रहे हैं तो 40% कमीशन वाला करनाटक के मंत्री के घर पे बुल्डोजर क् अगर तो नहीं चला के अपरे तो दौति को रहा है इसका मतलब बुल्डोजर चलाया नहीं जा रहा है बुल्डोजर से समसे ज्यादा समाज के चौते पाइदान पर बैठे घरीब कमजोर व्यक्ति जाओं किसी धर्म-जाती काओ उसको टार्गेट करने की कोशिश्की जल्दी से जवाब संबे जी नकल करने के लिए भी अकल चाहिए होती है शिवराद सिंग चोहान के अधिकारियों ने क्या कर दिया पीम आवास योजना राजगर में अंजना जी जब योगी जी बुल्डोजर चला रहे थे इसी प्रकार से योगी जी क्या कर रहे हैं उन्हें नरेंद्र मोदी के साथ मिलकर कराया पहली बात अंजना जी कि मैं क्या पहनूंगा यह मेरा अधिकार है किसी बाप के अंदर दम ने को मुझे बताए कि मैं क्या पहली चीज के लिए रोनिची देश एक बात दूसरी बात अगर बुल्डोर चलाने का इतना ही दम है तो दिल्ली में स्कूलों की फीस महंगी और यह किताबे महंगी और यह दम है तो चला के दिखाईए वहाँ भारती जंता पार्टी क्यों चुप हो जा रही है उत्तर परदेश में फीस बढ़र रिवाहां को चुप हो जा रहे है क्या कुछ भी कहने पर आप सुनेंगे नहीं अगर आपने चुनाओ जीत लिया इसका मसलब यह है कि आप लोगों की जेप पे डाका डालेंगे हर बात को हिंदू मुसल्मान करेंगे मर रहा है गरीब पैसे कमारा है अमीर इंता दोस्त और बीज का जो मिडिल क्लास तीन सालों फे जिसकी सलरी नहीं बढ़े धन्दा चौपट इंकंटेक्स जी अपने आपने लोगों को मार रही है उसके लिए कुछ करेंगे या नहीं करेंगे यह सब लोग जो आपके सामने बैठें अलग-अलग पॉलेजिस के कैमपस के एक वक्त होता था से 7-8 सल पहले जो कैमपस सेलेक्शन होता था भया आप सबका फीटर कैसा है आपको दिखरा होगा हमें बताने की रोत में है संबीत पात्रा जी की राजनीत की दुकान चल रही है बाकी सबकी भी चल रही है आपकी कौन सी दुकान चलने वाली है आज आपने कहीं आपके पास अधिकार है कि आप किसी से